कोरोना पैंडेमिक में ALBEDO आपके स्वास्थ्य एवं सुरक्षा की कामना करता है।
ALBEDO अपनी आईआईटीएन एमबीबीएस डॉक्टर की टीम के द्वारा IIT-JEE तथा मेडिकल एग्जाम को फोकस करते हुए CLASS-8 से 12 के लिए सेकेंड अप्रैल से ऑनलाइन क्लासेस चला रहा है।
तो आप भी बनाएं अपना भविष्य सुनहरा। Join Albedo. Visit albedoeducation.com.
हेलो बच्चों, अब हम लोग इस पार्ट में थोड़ी काम की बातें करेंगे। काम की बातें इन द सेंस ऑफ की ये हो सकता है आपको आपके किताब में लिखा हुआ ना मिले, है ना, और साइड बुक्स में मिल भी सकते हैं, ठीक ना। लेकिन काम की बात इसलिए है कि यदि आप साइंस ओलंपियाड का एग्ज़ाम दोगे या फिर आप, अ, कोई भी ओलंपियाड या, अ, कोई भी जो है कॉम्पिटिटिव लेवल का एग्ज़ाम दोगे, है ना, तो उसमें जो है आपको ये सब बातें पता होनी चाहिए, ठीक है। मैं अभी जो बतलाने जा रहा हूँ, इसलिए ये बातें जो है वो काम की है, ठीक है। तो वो क्या है, तो अभी मैं आप लोगों को बतलाया कि फोर्स क्या था और फोर्स का इफेक्ट क्या था, है ना, यानी कि what is force and the effect of the force. उसके बाद मैं आप लोगों को बतलाने जा रहा हूँ यूनिट ऑफ फोर्स। जैसे कि मैं बतलाया था ना कि आलू लाने जाएंगे मार्केट तो भाई पाँच के जी आलू लेकर के आएंगे तो केजी वहाँ उसका यूनिट था, है ना। उसी तरीके से फोर्स की भी तो यूनिट होती होगी, हाँ जी होती है, है ना। क्या यूनिट होता है, तो फोर्स का ऐसा यूनिट होता है आपका न्यूटन, और उसका सीजीएस यूनिट होता है डाइन, है ना। वो, वो वाली डाइन नहीं, भूत वाली, वो वाली डाइन नहीं, है ना। ये डाइन जो है वो इसका सीजीएस यूनिट है, है ना, महंगाई डाइन नहीं है ये, ठीक है। दूसरा जो है फोर्स का फॉर्मूला होता है मास इनटू एक्सेलरेशन, यानी फॉर्मूला ऑफ द फोर्स, यानी कि अगर किसी भी बॉडी का आप लोगों को, आप लोगों को मास पता हो, ठीक है, और उसका एक्सेलरेशन पता हो। अच्छा, एक्सेलरेशन क्या होता है, ये इसलिए जो है मैं बतला रहा था कि आपके टॉपिक का नहीं है। एक्सेलरेशन जो होता है वो होता है आपका वेलोसिटी अपॉन टाइम, है ना। और ये वेलोसिटी क्या होता है, वेलोसिटी एक टाइप ऑफ स्पीड है, बस आप इतना जानो। वेलोसिटी क्या है, अ टाइप ऑफ स्पीड है, यानी स्पीड विथ डायरेक्शन कह सकते हो आप, स्पीड विथ डायरेक्शन, है ना। यानी कि अगर कोई भी आ-, आप गाड़ी का स्पीड बढ़ाओगे और आपको उसका अगर डायरेक्शन पता होगा, नॉर्थ ही में भागना है, है ना, और उसको अगर आप टाइम से डिवाइड कर दोगे तो वो उस, आपका क्या दे देगा, एक्सेलरेशन दे देगा, ठीक है। अब आपको बॉडी का एक्सेलरेशन पता हो, ठीक है, और अगर मास उसका पता हो तो आप उसका फोर्स जो है वो बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो कि वो ऑब्जेक्ट किसी पे कितना फोर्स लगा सकता है या उस, उस ऑब्जेक्ट को हिलाने के लिए कितने फोर्स की आवश्यकता है। अब अगर आप देखोगे तो मास का ऐसा यूनिट होता है आपका किलोग्राम, ठीक है, और एक्सेलरेशन का ऐसा यूनिट क्या होगा, वेलोसिटी आपका हो जाता है Displacement upon time, distance, speed equals to distance upon time पढ़े थे ना आप लोग, और डिस्प्लेसमेंट भी आप लोग को पता होगा क्योंकि क्लास सेवन्थ में पढ़ाया जाता है डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट का हो जाएगा आपका मीटर और टाइम का हो जाएगा सेकेंड, है ना। तो वेलोसिटी का क्या हो जाएगा भाई, तो मीटर पर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड, और फिर नीचे में एक सेकेंड, है ना। तो सेकेंड सेकेंड ये क्या दे देगा, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि एक्सेलरेशन का ऐसा यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहाँ हो जाएगा KG metre per second square. तो अकॉर्डिंगली जो है एसआई सिस्टम के अनुसार तो उसका होना चाहिए kilogram metre per second square, लेकिन उसका न्यूटन क्यों पड़ा, क्योंकि उसके बारे में जो बतलाए थे न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन आप पढ़ोगे, है ना, क्लास नाइन्थ में, ठीक है, तो वहाँ पे आप लोगों को बहुत अच्छे से पता चलेगा कि न्यूटन ही वो आपके दुश्मन थे जिन्होंने मतलब ये फोर्स को लेकर के आया और आप लोगों को पढ़ने पे लॉकडाउन में भी आप लोगों को पढ़ना पड़ रहा है, ठीक है। तो न्यूटन को गोली मार देना मिलेगा तो, है ना, ठीक है। नाउ अब देखिए, तो अब जो है किलोमीटर पर सेकंड स्क्वायर हो गया ये, लेकिन इसका क्या पड़ा एसआई सिस्टम में न्यूटन पड़ा, ठीक है, चूंकि न्यूटन एक साइंटिस्ट का नाम था और वो उन्होंने ही इस चीज़ के बारे में बतलाया था, इसलिए इसका एसआई सिस्टम में एसआई यूनिट क्या पड़ा, न्यूटन पड़ा, ठीक है। अब अगर एक न्यूटन की बात करेंगे तो फोर्स का ऐसा यूनिट वन न्यूटन होता है, तो वन न्यूटन जो है वो आपका हो जाएगा one kilogram into one metre per second square के। अब आपको पूछता है कि आपको अगर कोई पूछे कि वन न्यूटन क्या है, वन न्यूटन कब फोर्स लगेगा, तो किसी भी ऑब्जेक्ट में अगर एक किलोग्राम का फोर्स होगा और उसका acceleration one metre per second square का होगा, तब आप कह सकते हो कि वो उसमें जो लगने वाला फोर्स है वो कितना है, वन न्यूटन है, ठीक है। तो when a body of mass one K G, एक बॉडी जिसका मास कितना है वन के जी है, मूव्स विथ, चलता है कहाँ आगे, with an acceleration of one metre per second square, then the force acting on the body is called one newton. यानी कि उसमें लगने वाला जो फोर्स है उसकी वैल्यू कितनी है, वन न्यूटन, ठीक है। इसके बाद जो हम लोग देखेंगे उस टॉपिक का नाम है balance and unbalanced force, balanced and unbalanced force, ठीक है। नाउ अब जो है बैलेंस एंड अनबैलेंस फोर्स के बारे में <clears throat> हम लोग जानेंगे, ठीक है, कि बैलेंस फोर्स क्या होता है और अनबैलेंस फोर्स क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि बैलेंस और अनबैलेंस फोर्स क्या होता है, ठीक है। तो मान लीजिए कि आप खड़े हो, ठीक है, और कोई छोटा सा बच्चा लाके आपको पीछे से धक्का दिया, ठीक है, कोई छोटा सा बच्चा आपको लाके धक्का दिया, लेकिन आप में कोई मूवमेंट नहीं हुआ, ठीक है, आप में कोई मूवमेंट नहीं हुआ। तो जब कोई मूवमेंट नहीं हुआ, इसका मतलब उसके जो, उसका जो लगाया गया फोर्स था और आप में मतलब जैसे मान लीजिए आप खड़े हो, है ना, और छोटा सा बच्चा आपको लाके फोर्स लगाया, तो कहीं ना कहीं आपका बॉडी भी तो उस पर फोर्स लगाएगा, इसलिए आपका बॉडी का कोई मूवमेंट नहीं होगा। अब जब मूवमेंट नहीं होगा बॉडी का, तब आप बोलोगे कि वहाँ पे जो जो फोर्स लगा वो कैसा था, बैलेंस फोर्स था, ठीक है, कैसा था, बैलेंस फोर्स था, जिसकी अच्छा बैलेंस फोर्स की नेट वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, यानी कि टोटल जो फोर्स लगने वाला फोर्स होता है उसका वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। और अनबैलेंस फोर्स क्या है कि मान लो कि <clears throat> आपका कोई फोर्स F1 जो है और कोई फोर्स F2 जो है, किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाया, ठीक है, तो वो क्या करेगा कि उसका उसके आ, मतलब मोशन F2 जो है, मान लो कि जो कोई फोर्स वो F1 और F2 जो है वो सेम डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है, मतलब कि आपका F1 का भी डायरेक्शन इस डायरेक्शन में है और F2 का भी डायरेक्शन आपका इस डायरेक्शन में है, तब उस केस में, ठीक है, ये जो दोनों फोर्स का नेट फोर्स निकलेगा, नेट फोर्स यानी कि अनबैलेंस के केस में, वो क्या हो जाएगा आपका F1 plus F2 equals to net force, ठीक है, यानी कि F1 और F2 की वैल्यू जो होगी वो किसके बराबर होगी, वो नेट फोर्स के इक्वल होगी। नेट फोर्स होगा लेकिन वो किस नेचर का होगा, अनबैलेंस नेचर का होगा, उसका नेचर जो होगा अनबैलेंस होगा, वो उसको बैलेंस नहीं कर पा रहा होगा। लेकिन हाँ, अगर सेम डायरेक्शन में है तो क्या होगा, एडिशन होगा। सेम डायरेक्शन में अगर दोनों फोर्स है तो वो आपका एडिशन होगा। लेकिन अगर F1 की डायरेक्शन दिस साइड में है और F2 ये साइड में, यानी F1 ये हो गया आपका, F2 ये हो गया आपका, दोनों का डायरेक्शन अगर अलग अलग होगा तब उस केस में अगर आप रिजल्टेंट फोर्स निकालोगे, है ना, यानी कि आप कह सकते हो F total अगर आप निकालोगे, है ना, वो क्या हो जाएगा F1 minus F2 या फिर F2 minus F1। ये डिपेंड करेगा कि किसका जो है वैल्यू ज़्यादा है, ठीक है, किसका वैल्यू ज़्यादा है। मतलब कि मान लो कि ये F1 इस डायरेक्शन में 5 न्यूटन का फोर्स लगा रहा था और ये 2 न्यूटन का फोर्स लगाएगा, तब उस केस में हो जाएगा आपका F1 minus F2। लेकिन अगर F2 आपका 10 न्यूटन हो गया और ये 5 न्यूटन हो गया, तब उस केस में जो है आपका वो हो जाएगा F2 minus F1, ठीक है। तो इस तरीके से फिर यहाँ सेकंड पॉइंट क्या कर रहा है कि unbalance force acting in opposite direction by subtraction, ठीक है, यानी कि अनबैलेंस फोर्स को आप अपोजिट डायरेक्शन में जब फोर्स काम कर रहा होता है तब आप उसको सब्ट्रैक्शन करके निकाल सकते हो, और अगर सेम डायरेक्शन में अगर एक्ट करेगा, ठीक है, फोर्सेस यानी दो फोर्सेस F1 और F2, अगर दो दोनों फोर्सेस आपके सेम डायरेक्शन में होंगे तब आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा, और अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, ठीक है।
चलिए, तो ये दो पॉइंट था वो अनबैलेंस का था, यानी कि टू टाइप्स ऑफ फोर्स जब अनबैलेंस होते हैं, है ना, तब उसका रिजल्टेंट हम लोग कैसे निकालते हैं। अब जो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे वो देखेंगे बैलेंस फोर्स कि बैलेंस फोर्स क्या होता है। तो अभी मैं आप लोगों को बतलाया था कि जब जैसे मान लीजिए कि ये कोई ब्लॉक है, ठीक है, ये ब्लॉक है, कुछ बच्चे उसको इधर से फोर्स लगा रहे हैं, कुछ बच्चे इधर से फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, और इधर से भी फाइव न्यूटन का फोर्स लगा और इधर से भी आपका फाइव न्यूटन का फोर्स लगा, तब उस केस में फाइव न्यूटन तो फाइव न्यूटन के इक्वल हो गया, कोई तो रिजल्टेंट निकला नहीं, ब्लॉक जहाँ का तहाँ रह गया। तब उस केस में कहेंगे कि ये बैलेंस है और नेट फोर्स की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। उसके बाद एक चीज़ है कि equal and opposite forces do not change the state of rest और मोशन, यानी कि अगर ये रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगा, अगर बैलेंस फोर्स लगेगा, और अगर मोशन में है तो मोशन में ही रहेगा। लेकिन however cause a change in size and shape of the object, it may be कि अगर फोर्स लगाए जाए तो उसका स्टेट तो चेंज नहीं होगा बैलेंस फोर्स के केस में, लेकिन उसका जो है शेप और साइज क्या होता है, हो सकता है वो आपका बदल सकता है, शेप और साइज जो है वो बदल सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका जो कुछ बात था वो था बैलेंस और अनबैलेंस के को लेकर के, ठीक है। नाउ अब हम लोग आगे जो देखेंगे वो क्या देखेंगे, टाइप्स ऑफ फोर्सेस, है ना। टाइप्स ऑफ फोर्सेस यानी फोर्स कितने कितने टाइप्स के होते हैं, क्या क्या होते हैं, वो सब सारी बातें, ठीक है। नाउ अब जो टाइप्स ऑफ फोर्सेस होते हैं वो मैं अभी बतलाया था कि दो टाइप्स के होते हैं, कौन कौन सा, कॉन्टैक्ट फोर्सेस और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट फोर्सेस क्या होता है और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस क्या होता है, सबसे पहले हम लोग ये समझेंगे। कॉन्टैक्ट का मतलब होता है जब कोई भी दो, दो बॉडी आपस में इंट्रैक्शन हो, है ना, यानी कि छू करके फोर्स लगाना। जैसे कि आप एक बॉडी दूसरे बॉडी पे, जब एक बॉडी का सरफेस दूसरे बॉडी के सरफेस पे टच कर रहा होता है, तो वैसे फोर्सेस को हम लोग देखेंगे, आ, क्या कहते हैं, कॉन्टैक्ट फोर्स कहते हैं, है ना। और जब कोई दो बॉडी आपस में बिना टच किए हुए, बिना इंटरेक्ट किए हुए अगर फोर्स लगाता है तो वो आपका क्या कहलाता है, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स कहलाता है, ठीक है। अब जो है कॉन्टैक्ट फोर्स के टू टाइप्स होते हैं, कौन कौन सा, first one is muscular force and second one is frictional force. अब ये दोनों फोर्स क्या होता है, मस्कुलर फोर्स तो यही हुआ कि मानव शरीर से यानी कि ह्यूमन बॉडी के द्वारा, यानी कि मसल से या फिर कह सकते हो हाथ से या फिर पैर से जो आप फोर्स लगाते हो वो आपका मस्कुलर फोर्स के अंदर में आ जाएगा। फ्रिक्शनल फोर्स क्या है कि कोई भी फोर्स जब एक सरफेस दूसरे सरफेस के ऊपर टकराता है, या फिर आप कह सकते हो कि जब एक फोर्स जो है दूसरे फोर्स पे आ, मतलब घर्षण करने पे, है ना, जब दोनों टकराता है, टकराने के बाद जो फोर्स वहाँ पे डेवलप होता है वो आपका कैसा फोर्स कहलाता है, फ्रिक्शनल फोर्स कहलाता है। उसके बाद आपका आता है ग्रेविटेशनल फोर्स। तो ग्रेविटी के बारे में आप लोग सब लोग जानते होंगे कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट अर्थ सरफेस अपनी ओर उसको अट्रैक्ट करता है तो जिस फोर्स के कारण अट्रैक्ट करता है उस फोर्स का नाम क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, ठीक है। और नाउ उसके बाद जो आता है आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स जो है ये चार्जेस के बीच में लगता है, ठीक है, दो चार्जेस के बीच में, बीच में, है ना, यानी कि चार्ज जो होते हैं पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज, है ना, तो उसमें जो लगने वाला फोर्स होता है दोनों के बीच में वो आपका कैसा होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है, ठीक है। ये नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जब एक चार्ज दूसरे चार्ज से टकराएगा तभी वो फोर्स डेवलप करेगा, बिना टकराए हुए भी जो है वो चार्ज को, आ, फोर्स लगा सकता है। Now third one जो है वो है आपका मैग्नेटिक फोर्स। मैग्नेटिक फोर्स है ना, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस, या फिर आप कह सकते हो मैग्नेट की वजह से जो फोर्स लगता है वो आपका क्या कहलाता है, मैग्नेटिक फोर्स कहलाता है। तो जनरली जो है कॉन्टैक्ट और आप फोर्सेस का क्लासिफिकेशन अगर हम लोग किए तो क्या देखें कि टू टाइप्स ऑफ फोर्सेस होते हैं मेनली, कौन-कौन से, कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट के टू टाइप्स और नॉन कॉन्टैक्ट के थ्री टाइप्स, यानी कि टोटल टाइप्स ऑफ जो फोर्सेस होते हैं वो, और आप लोगों को CLASS-8 में जो पढ़ना है वो कितना है, फाइव है, यानी, यानी कि total five types of force होते हैं जो आप जो है, अ, इनका डेफिनेशन जो है नेक्स्ट लेक्चर में देखोगे, ठीक है। और उसका जो है मैं डेफिनेशन भी आप लोगों को लिखवा दूंगा। तो ना अब हम लोग देखेंगे कि वो जो डेफिनेशन था फोर्स का वो हम लोग कैसे उसको लिख सकते हैं। मैंने आप लोगों को फाइव टाइप्स ऑफ फोर्सेस समझाए थे प्रीवियस लेक्चर में, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम लोग जो है वो लिखना सीखेंगे कि हम लोग कैसे जो है वो उसका डेफिनेशन लिख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं जो है फोर्स को जब क्लासीफाई कर रहा था तो मैं बतलाया था कि टू टाइप्स के फोर्सेस होते हैं, कौन-कौन से, कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट, है ना। कॉन्टैक्ट माने जब कोई बॉडी या दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आता है, है ना, और फोर्स लगाता है तो कॉन्टैक्ट होता है। और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस वो फोर्सेस होते थे जब कोई दो ऑब्जेक्ट या दो बॉडी आपस में कॉन्टैक्ट नहीं भी होता है और फोर्स लगाता है, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट के हम लोगों ने दो टाइप देखे थे, है ना, ए और बी, ठीक है। ये आपके कॉन्टैक्ट के थे सारे, और ये आपका जो था वो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस था, थ्री टाइप्स का, है ना। चलिए तो एक एक करके हम लोग देखते हैं। तो कॉन्टैक्ट फोर्सेस का डेफिनेशन क्या बोल रहा है कि the force applied by actually touching the body और ऑब्जेक्ट, है ना, यानी कि ऐसा फोर्स जब वो तब अप्लाई होता है जब कोई बॉडी या ऑब्जेक्ट एक दूसरे के टच में आता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग मस्कुलर फोर्स की बात करें तो the force applied by the applied by the muscles of our body is called muscular force, है ना। जब कोई हमारे हाथों से, हमारे बाजुओं से, है ना, या फिर हाथों से जो लगाया गया फोर्स है, या फिर आप कह सकते हो कि पैर से, यानी मसल्स होना चाहिए, मसल से लगाया गया force applied by the muscle of our बॉडी। ये आपका क्या होता है, मस्कुलर फोर्स होता है। उसके बाद है फ्रिक्शनल फोर्स, है ना। तो फ्रिक्शन का मतलब ये होता है घर्षण, एक ऑब्जेक्ट का दूसरे ऑब्जेक्ट पे घसना, है ना, घिसना, मोशन करना, अपोजिंग मोशन, है ना। जैसे एक, एक ऑब्जेक्ट आपका ये है, ये, इस डायरेक्शन में उसका मोशन लग रहा है तो दूसरे का इस डायरेक्शन में मोशन लगेगा, है ना। तो friction of friction force is the opposing force, है ना, exerted by one surface over the other due to relative motion. वहाँ पे जो मोशन होता है वो कैसा मोशन होता है, रिलेटिव मोशन होता है, है ना, जो एक दूसरे को अपोज करता है, ठीक है। नेक्स्ट वन जो है वो है आपका ग्रेविटेशनल फोर्स। तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है, तो gravitational force with the earth, है ना। Gravitational force is the force, है ना। ग्रेविटेशनल फोर्स एक टाइप का फोर्स है जो किसके किसके साथ लगाता है, अर्थ के साथ, मून के साथ और अदर मैसिव लार्ज ऑब्जेक्ट के साथ, है ना। तो सिर्फ दिमाग में ये नहीं रखना है कि कोई भी ऑब्जेक्ट जब अर्थ सरफेस की ओर गिरता है तभी ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है। ग्रेविटेशनल फोर्स जितने भी, अ, सेलेस्टियल बॉडीज हैं एक दूसरे पे लगाते हैं, ठीक है। नाउ अब जो है आपका क्या है, मैग्नेटिक फोर्स है। तो मैग्नेटिक फोर्स क्या होता है, तो मैग्नेट से लगने वाला फोर्स को मैग्नेटिक फोर्स कहते हैं ना, कि मैग्नेट अट्रैक्ट और repel are known as, are known as magnetic force, ठीक है। उसके बाद अब जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या है, तो मैं बताया था चार्ज। तो चार्ज क्या बनाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड बनाता है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड किसी चीज को जब अट्रैक्ट और रिपेल करता है, है ना, are known as, known as electrostatic force, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो टाइप्स ऑफ फोर्सेस हुए, ठीक ना, और ये इसका डेफिनेशन हुआ। तो आप वीडियो को पॉज करके और डेफिनेशन अपने कॉपी में नो, नोट्स बनाते जाइए, है ना, तो आप लोगों को कोई परेशानी नहीं होगा। और मुझे लगता है कि ये आप लोगों को समझ में आ चुका है, तो नोट्स भी बनाओगे तो इससे आप लोगों को फ़ायदा ही होगा, है ना। नेक्स्ट।